नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel sharemarket analysis में। दोस्तों यहाँ पे आप सभी के साथ बात करने वाला हूं IT stocks के बारे में कि यहाँ पे अगर किसी की पोजीशन है तो क्या करें। मेरे पास कमेंट था टेक महिंद्रा के लिए, मैं बात करूंगा सारे IT stocks पे और मैं नॉर्मली मैक्सिमम आप सभी के साथ बात करता रहता हूँ IT stocks पे, इनफैक्ट लार्ज कैप्स पे ज़्यादा बात करता हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। एंड उससे पहले मैं आप सभी के साथ एक चीज़ शेयर करना चाहूँगा। जैसा कि आपको पता है, आप डेली बेस पे मैं आप सभी के साथ रात में लाइव आया करूँगा, स्क्रीन शेयर करूँगा, जो क्वेरीज हैं उस पर चार्ट्स पे बात करेंगे। तो आज मैं आपके साथ 9 बजे नहीं 7 या फिर 8 बजे आऊँगा, वो मैं आपको शाम की वीडियो में अपडेट दे दूंगा, तो बने रहिए चैनल के साथ। सेकंड थिंग, Telegram से रिलेटेड आप लोगों की क्वेरीज आ रही हैं कि भाई हम पेमेंट कर रहे हैं एंड उतना हमें नहीं मिल रहा है, तो मैं I think मैं कोशिश कर रहा हूँ, बट मार्केट इस प्रकार हो गई कि शायद वहाँ पे हमारी कॉल सेट नहीं हो रही है। और आप लोगों, मैंने आप लोगों से बोला तो आपने तुरंत बोला कि भाई कॉल्स वगैरह की इतनी नहीं है, बस आप अपडेट ही दे दो, न्यूज़ ही दे दो। तो ठीक है, मैं अब कोशिश करूंगा हर एक न्यूज़ सबसे पहले आप तक पहुंचे। और वैसे तो अगर आप मेरे Telegram पे हो और यूट्यूब पे हो ना, तो मेरे हिसाब से आप तक सब खबर पहुंच ही जाती है। एंड आप मेरे यूट्यूब के काम को अप्रिशिएट कर रहे हो, उसके लिए दिल से धन्यवाद। एंड Telegram को नहीं कर रहे हो, मैं Telegram का प्राइस कट करने वाला हूँ, जो अभी हमारा ट्रिपल नाइन है और टू, आ, वन डबल ट्रिपल नाइन है, उसको कट करके 499 कर रहे हैं हम। एंड मेरे हिसाब से आपके लिए ये कर देंगे, फिर जिसको ठीक लगेगा वो एक बार देने के बाद दोबारा देगा, नहीं लगेगा तो वो नहीं देगा। सिंपल, मेरे हिसाब से बेस्ट है। आप लोग प्लीज़ बताइएगा। अब आते हैं स्टॉक्स पे। स्टॉक्स की बात करें तो यहाँ IT stocks में आज आपको एक नॉर्मल मूव दिख रहा है। मार्केट अच्छा ओपन हुई, उसके बाद गिरावट, उसके बाद दोबारा ऊपर जा रही है। तो यहाँ निफ्टी स्ट्रेंथ दिखा रही है, बैंक निफ्टी स्ट्रेंथ शो नहीं कर रही है। निफ्टी का स्ट्रेंथ दिखाने के पीछे का मेन है कारण metal stocks. Metal stocks market को लीड कर रहे हैं। देखिए आप 2.8% की तेजी है, बाकी मार्केट में कुछ ज्यादा खास तेजी है नहीं, लेकिन मेटल्स अकेले मार्केट को ऊपर की तरफ खींचने की कोशिश कर रहे हैं। बैंकिंग से अगर सहारा मिलता है तो मार्केट आज अच्छा मूव देगी। बाकी अभी ऐसा कुछ दिख नहीं रहा है कि दोबारा तेजी की, अभी मार्केट मेरे हिसाब से कंसोलिडेट कर रही है। यहाँ पे देखते हैं किस तरफ निकलती है। आज एक पर्टिकुलर सेक्टर ऊपर खींच रहा है, वो भी एक न्यूज के दम पे, तो देखते हैं कैसा दिखता है। बाकी आप realty, Nifty media, energy, auto ये सब देखेंगे तो आधे एक परसेंट, पौने आधे परसेंट, पौने परसेंट ऊपर है। और IT की बात करें तो 0.62% की तेजी दिख रही है। कॉन्स्टिट्यूएंट्स की बात करें तो HCL Tech आधे परसेंट ऊपर दिख रहा है, इन्फोसिस भी आधे परसेंट, LTI Mindtree, इससे रिगार्डिंग काफी सवाल है। LTI Mindtree इनका जो मर्जर हुआ है अभी तक लोगों के अकाउंट में पैसे नहीं पहुंचे हैं। शेयर्स तो आ गए, भाव रेशो जो इन्होंने कहा था, रेशो था 100 शेयर्स अगर आप माइंडट्री के होल्ड करते हैं तो 73 शेयर्स आपको LTI के मिलेंगे, ठीक है। तो किसी के पास 10 थे तो उसको 7 शेयर तो मिल गए, लेकिन जो ये 0.3 का अमाउंट आपकी बैंक में क्रेडिट होना था वो नहीं हुआ है। ये सवाल है। बट मैं आपसे कहना इतना चाहता हूं कि इस तरीके के कभी भी कोई भी कॉर्पोरेट एक्शन होते हैं तो पैसा और शेयर्स दोनों मिलते हैं। आपको पता है ये एक पूरा का पूरा कहीं ना कहीं टेक्निकल काम है, किसी के हाथ में नहीं है, तो यहाँ कुछ भी गलत नहीं होगा, आपका पैसा आप तक आ जाएगा, बस थोड़ा रिलैक्स फील करिए, ठीक है जी, थोड़ा टेंशन मत लीजिए। देखिए मार्केट में एक फ्रेश ब्रेकआउट आए, ग्रीन कैंडल बड़ी सी बनती हुई दिख रही है यहाँ पे, Scalping के हिसाब से देखें तो यहाँ बढ़िया मूव आ रहा हुआ मार्केट में, मार्केट डेज हाई पे आ गया है निफ्टी इस समय। डेज हाई मीन्स जब वो गिरा था उसके बाद जो रिकवरी स्टार्ट हुई है 18,070 तक आता, आता हुआ दिख रहा है आपको मार्केट इस समय। चलिए ठीक है, 18,080 तक की तो मेरी भी उम्मीद थी, वो ऑलमोस्ट वो डन ही हो गया है। अब आते हैं दोबारा से आपके सामने IT stocks के साथ बात करते हैं। तो मैंने आपको बताया जहाँ पे कि, अ, जो, अम, एल टी आई माइंडट्री है उसके पैसे आपके पास आ जाएंगे। अब आते हैं और स्टॉक्स पे। टीसीएस लगभग फ्लैट है, तेजी नहीं है। कल टीसीएस चला था, आज इन्फोसिस चल रहा है। इन्फोसिस की बात करें तो आधे परसेंट ऊपर है। तो यहां आपको क्या करना चाहिए, सबसे पहले मैं बात करता हूं लॉन्ग टर्म निवेशकों के लिए। तो लॉन्ग टर्म निवेशकों से मैं एक चीज बोलना चाहता हूं कि Share Market में आपने 2021 में IT stocks में एक बेहतरीन और बड़ा मूव देखा। 2022 पूरा खराब गया IT stocks के लिए, पैसा नहीं बना, कंसोलिडेशन रहा, बल्कि नीचे और आया, मतलब कि नेगेटिव रिटर्न्स मिले अगर आप 2022 के रिटर्न्स देखेंगे तो। यहाँ पे आपको एक चीज समझनी चाहिए कि 2022 में टाइम वाइज और प्राइस वाइज दोनों करेक्शन हो चुके हैं। मुझे लगता है 23, मुझे लगता है दोबारा belongs to be I, to IT. तो यहाँ IT stocks में बने रहने की राय है, लॉन्ग टर्म के हिसाब से तो मुझे अच्छे दिखते हैं। सबसे अच्छा कौन सा दिखता है? इन्फोसिस दिखता है, टीसीएस भी काफी अच्छा दिखता है इन लेवल्स पे, HCl Tech भी अच्छा दिखता है, विप्रो, मतलब maximum large cap IT stocks अच्छे दिखते हैं, चाहे टेक महिंद्रा हो चाहे वो विप्रो हो, ठीक है। अब आते हैं शॉर्ट टर्म और टेक्निकल हिसाब से कि कौन सा स्ट्रॉन्ग है कौन सा खराब है। तो मैं इस समय आपसे कहूंगा ना आप टेक्निकल देखो, ना आप स्विंग ट्रेडिंग, ना पोजिशनल ट्रेडिंग। अभी IT में अगर आपको ट्रेड लेना है तो मत लीजिए अगले 10 दिन तक के लिए। क्यों? टेंथ जनवरी से फाइनेंशियल नंबर आना स्टार्ट होंगे और फाइनेंशियल नंबर्स जो आएंगे उससे पहले मैं आपको ये बताने की कोशिश करूंगा कि how to read balance sheet. आपको पता ही नहीं चलती कुछ चीजें, तो वो मैं कोशिश करूंगा एक ऐसी वीडियो लाऊं जहां पे आप लोगों को प्रॉपरली बैलेंस शीट पढ़ना है और क्वार्टरली नंबर्स कैसे मिलेंगे, कहां मिलेंगे, सबसे तेज कैसे देखें आप, ये मैं आपको स्क्रीन की मदद से बता ही दूंगा, ठीक है जी। तो रिजल्ट्स का वेट कर लेते हैं, उसके बाद हम इनमें शॉर्ट टर्म के लिए ट्रेड करेंगे, जो भी मतलब शॉर्ट टर्म के लिए पोजीशन बनाएंगे तो उस, आ, फाइनेंशियल नंबर्स को देखने के बाद ही बनाएंगे, उससे पहले रुक जाते हैं। फिर भी अगर आपको कुछ लेना है तो इन्फोसिस अच्छा लगता है, 1480 का स्टॉप लॉस रखें, ऊपर में फोर्टीन, आ, 1550 रुपीस तक के टारगेट्स बन सकते हैं। HCl Tech flat चल रहा है, इसमें भी आप ट्रेड ना लें तो ज्यादा बेटर ऑप्शन होगा। अदरवाइज 1020 का स्टॉप लॉस रख के 1040, वन, आ, फोर जीरो पे ऑलरेडी ट्रेड ही कर रहा है, तो रुक जाना चाहिए मेरे हिसाब से। टेक महिंद्रा बहुत अच्छा दिखता है, एलआईसी खुद इनमें स्टेक बढ़ा रहा है, दबा के खरीद रहा है। मुझे लग, आपने डाटा पढ़ा ही होगा, मैंने आपके साथ शेयर करा, एलआईसी ने करीब करीब 2 से 3% का स्टेक मैक्सिमम IT stocks में बढ़ा दिया है। तो ये आपको इंडिकेट कर रहे हैं कि हैवी हैंड्स कहीं ना कहीं बाय कर रहे हैं, बड़े लोग खरीद रहे हैं। चाहे आप इन्फोसिस देख लीजिए, चाहे आप HCl Tech देख लीजिए, चाहे आप टीसीएस देख लीजिए, टेक महिंद्रा देख लीजिए या विप्रो।
शेयर होल्डिंग पैटर्न चेक करेंगे तो एफ I D I की बाइंग दिखेगी आपको, पब्लिक का स्टेक कम होगा क्योंकि एक साल में पब्लिक परेशान हो गई। यही समय जब आपको पब्लिक से थोड़ा मतलब आगे लेवल पे सोचना है एक नॉर्मल इंसान से, और आप Share Market में पुराने हो तो उस हिसाब से काम करो और बने रहो और यहाँ खरीदते रहो, बस ये बोलूंगा आपसे। अगर वैल्यूएशन वाइज देखोगे तो दो स्टॉक मुझे बहुत पसंद आते हैं मिड कैप IT से, एक ओ एफ एस एस, एक न्यूजेन सॉफ्टवेयर, ये मैंने आप सभी के साथ रिकमेंड भी करें। तो ये मेरी वीडियो, होप आपको समझ और पसंद दोनों आई होगी। Thank you so much for watching this video, have a great day.